हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे, जहां पे हम डिस्कस करते हैं कंप्लीट english क्लास। इसमें होता क्या है, इसमें होती है vocab एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें अगर कुछ भी नहीं आता होगा वो भी सीख सकते हैं vocab बिना किसी टेंशन के, क्योंकि ये क्लास जो होती है वो Mnemonics पे बेस्ड होती है। हम वर्ड्स का नए नए Mnemonics बनाते हैं और जिनके Mnemonics पॉसिबल नहीं होते उनको पिक्चर के माध्यम से हम समझ लेते हैं, ताकि हमें वर्ड्स को याद करना बहुत आसान हो जाए। ठीक है, और ये क्लासेज हमारी होती है डेली फाइव पी एम में, मंडे टू सैटरडे। ठीक है, इसमें खास होता है कि इसमें आपको vocab के साथ साथ आपको ग्रामर के इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस करा दिए जाते हैं, पी वाई क्यू क्वेश्चंस भी करा दिए जाते हैं। तो ये बीस से तीस मिनट का क्लास होता है जिसमें आपको कंप्लीट पैकेज मिलता है english का। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना क्लास। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि बहुत मैंने कुछ कमेंट्स इंक्लूड किए हैं, तो ये वो कमेंट्स है कि मैं जो होमवर्क देता हूँ उनके आंसर कर पा रहे हैं। जैसा आप देख सकते हैं प्रियांशु शर्मा के, इसने कल जो होमवर्क दिया था फ्लैश और हेडलाइंस इसके सिनोनिम्स बताया बुलेटिन के, और कुछ लोगों ने तारीफ की है वीडियो की कि बीस मिनट में बहुत ज़्यादा ज्ञान मिल जाता है, तो थैंक यू इनका। और विजय लक्ष्मी जी ने कहा है कि बहुत हेल्पफुल वीडियो था। तो आप भी ऐसे ऐसे कमेंट करें ताकि मैं आपके कमेंट्स भी इंक्लूड करूं, और हमें यहीं से इंस्पिरेशन मिलता है जब आपके कमेंट्स आते हैं, जब आप आंसर करते हो तो कुछ नया कंटेंट लाएं, कुछ अच्छा लाएं और बेहतर लाएं। चलिए बिना देरी के क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा वर्ड है वो है एमोरस। एमोरस मतलब होता है कामुक। ठीक है, तो इसके सिनोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा इरोटिक, लस्टफुल, सेक्सुअल, इरोटिक हो गया, पैशनेट। अगर हम बात कर ले इसके Antonyms की तो Antonyms होगा अनलविंग। तो इसके लिए कोई भी Mnemonics की ऐसे जरूरत नहीं है, आप इस पिक को बस देख लें। बहुत इजी शब्द है जो कि बार बार यूज होता है, आप लोगों ने बहुत जगह यूज किया होगा और देखा भी होगा, तो एमोरस। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एम्पलीफाई। एम्पलीफाई मतलब होता है बढ़ाना। ठीक है, बढ़ाना। मैग्नीफाई, बूस्ट, इंक्रीज, इंटेंसिफाई, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। तो आप देख पा रहे हो इस लड़की को कि इसने मेगाफोन रखा है। तो मेगाफोन आखिर करता क्या है? देखा होगा कि जो आपको सेल करने वाले वेंडर आते हैं तो वो मेगाफोन रखते हैं ताकि वो अनाउंस कर सके, उनकी आवाज़ धीमी होती है तो उसको मैग्नीफाई करने के लिए मेगाफोन का यूज करते हैं, ऐसा डिवाइस जो एम्पलीफाई करे आपकी वॉइस। ठीक है, तो ऐसा होता है कि भीड़ में आपको कुछ बोलना है तो आपकी कम आवाज़ होगी तो कोई सुनेगा नहीं, तो आप मेगाफोन यूज करते हो। मेगाफोन क्या करता है? एम्पलीफाई करता है, बूस्ट करता है आपके साउंड को। ठीक है, तो इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा रिड्यूस, कंडेंसेस।
ठीक है, एम्पलीफाई बहुत इजी वर्ड है, इसके सी-, अ, मुझे नहीं लगता कि आपको Mnemonics की जरूरत पड़ेगी, तो आप इसको ऐसे ही लर्न कर सकते हो। और ऐसे फिगर याद रखो मेगाफोन का, ठीक है, कि एक वेंडर है उसे कुछ कहना है तो मेगाफोन का यूज कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि उसको बहुत लोगों दूर तक आवाज फैलाना है, तो आवाज को क्या करना है, बढ़ाना है, मैग्नीफाई करना है, बूस्ट करना है। ओके, नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है एंसेस्टर। एंसेस्टर मतलब होता है पूर्वज, ठीक है। फोर फादर सिनोनिम्स हो गए इसके, प्रीडेसेसर, एंटीसीडेंट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अगर बात कर ले Antonyms की तो हो जाएगा डिसेंडेंट और सक्सेसर, ठीक है। एंसेस्टर, एंस मतलब क्या होता है, आपके फोड़े फुंसी जो हो जाते हैं ना वो हो जाते हैं। वो क्या चाहते हैं लोग कि पहले हो अभी ना हो। अगर कोई फंक्शन आ रहा होगा तो एंस नहीं आने चाहिए, यानी कि पहले आने चाहिए। तो एंस यहाँ पे लगा कि फोड़े फुंसी आ रहे तो पहले आने चाहिए, तो एंसेस्टर जो पहले आए हैं पूर्वज, फोर फादर। आप देख सकते हैं ऐसे फैमिली ट्री होती है ना हमारी, हमारे grand parents, great grand parents, हमारे पेरेंट्स, ऐसे करके फैमिली ट्री बनती है, वो हमारे पूर्वज होते हैं, फोर फादर। ओके, तो ऐसे आप याद कर सकते हो कि फैमिली फंक्शन है तो हमारा क्या नहीं आना चाहिए, एंस नहीं आना चाहिए स्किन्स पे, नहीं तो फंक्शन बेकार हो जाती है। चलिए नेक्स्ट करते हैं, पहले से एंस नहीं आनी चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है एंगर। एंगर मतलब होता है गुस्सा। डिस्प्लेजर, रेज, रिसेंटमेंट, इर्क, फरी, एक्सेस्परेशन, एग्जस्परेशन, ये सब इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे कि इस बंदे को गुस्सा आ रहा है, गुस्से से लाल पीला हो रहा है, इसके कान से धुएं निकल रहे हैं, इतना तेज इसको हाइपर आ रहा है, गुस्से में पूरा लाल हो गया। कहते हैं ना गुस्से में आग बबूला होना, बस वही बेस्ट एग्जाम्पल है एंगर का। अगर Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा पैसिफाई, प्लेकेट, प्लेजर। ओके, अगर आप वर्क कर रहे हो और आपका लैपटॉप या टैब अचानक से हैंग कर जाए, आपका इंपॉर्टेंट वर्क हो और हैंग कर जाए, तो आपको क्या आता है उस समय? गुस्सा, ठीक है। जब गुस्सा आता है तो करते हैं ना घर, ऐसा आता है ना घर का साउंड, तो एंगर आ रहा है ना, तो घर मतलब ले सकते हो गुस्सा। इसको एक Mnemonics के रूप में आप इसको इंक्लूड कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एंग्विश। एंग्विश मतलब होता है दुख, पीड़ा, और इसको हम लोगों ने डिस्कस कर रखा है। आप इस वर्ड को पहले भी पढ़ रखा हो, आपने अगर मेरी क्लासेस शुरू से की होगी अभी तक तो आपको पता होगा कि आज हमारी ट्वेल्थ क्लास है, तो एक ग्यारह क्लास जो भी हो चुकी है उसमें हमने बहुत कुछ डिस्कस कर रखा है। तो इसके जो सिनोनिम्स होंगे agony, ache, sorrow, torment, torture, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। अगर बात कर ले Antonyms की तो हो जाएगा हैप्पीनेस, कंटेंटमेंट, ठीक है। देख सकते हैं कि इसको दुख हो रहा है, किसी बंदे ने इसको पकड़ जकड़ लिया हाथ से और इसे दबा रहा है, तो इस बंदे को बहुत दुख हो रहा है, पीड़ा हो रहा है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात, अगर आपका ब्रेकअप हो जाए तो क्या होता है, आपके पास दुख पीड़ा होता है, इस लड़के का ब्रेकअप हो गया तो ये बहुत ही सौरों में है, एंग्वेस है, दुख पीड़ा है इसके पास। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा जैसा आपको पता है कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी डिस्कस करते हैं तो उसका सेक्शन आ गया। तो आज का जो वर्ड है वो है एनाटॉमी। एनाटॉमी मतलब होता है शरीर रचना विज्ञान, ठीक है। The branch of science concern with the bodily structure of humans, animals and other living organism, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो एनाटॉमी किसकी कहते हैं, शरीर का रचना विज्ञान होता है कि कैसे हमारा शरीर बना है, उसके बारे में जो स्टडी करते हैं, इसका स्ट्रक्चर क्या है, ह्यूमंस का हो या एनिमल्स का हो या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, उससे रिलेटेड साइंस को ही एनाटॉमी कहते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। तो नेक्स्ट है एंकर। एंकर मतलब होता है समाचार, समाचार उद्घोषक, उद्घोषक, समाचार उद्घोषक, जो कि न्यूज रीडर कह सकते हैं, जो न्यूज रीड करती है। और एक और मतलब होता है एंकर का मतलब, ठीक है, एंकर होता है लंगर। आपने देखा होगा जहाजों में या फिर बड़े-बड़े बोट्स में होते हैं, चेन से बंधा होता है, लोहे का होता है, जिसको लंगर को नीचे गिराते हैं ताकि हमारा जो बोट है वो स्टेबल रहे, पानी में इधर से उधर ना बह जाए, ठीक है। और एक एंकर मतलब होता है person who represents a radio television programme, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एंशिएंट। एंशिएंट मतलब होता है प्राचीन, बिलोंगिंग टू लॉन्ग पास्ट, जो कि एकदम पास्ट से रिलेटेड हो, ठीक है, उसी को बोलते हैं एंशिएंट। चलिए ये तो पता होगा आपको, बहुत इजी वर्ड है। नेक्स्ट पे बात करते हैं। नेक्स्ट है एनेसडोट। एनेसडोट का मतलब होता है लघु कथा। एनेसडोट मतलब लघु कथा। अगर आप लोग ने देखा होगा आर के नारायण की मालगुडी डेज आती थी, उसमें बहुत छोटे छोटे मोरल स्टोरीज होते थे। हर स्टोरी कुछ ना कुछ हमें सिखाता था, कुछ रियल कैरेक्टर पे होते थे और एकदम मोरल स्टोरी होते थे। तो आप ऐसे याद कर सकते हो, एंसेडोट मतलब मालगुडी डेज की कहानियाँ, ठीक है। तो एंसेडोट का मतलब क्या होता है, अ शॉर्ट इंटरेस्टिंग और amusing story about a real person और एन इवेंट, ठीक है। शॉर्ट हो, इंटरेस्टिंग भी हो स्टोरी और किसी रियल पर्सन पे भी हो, तो उसी को एंसेडोट बोलते हैं। सिनोनिम्स होगा पैरेबल, पैरेबल इसके सिनोनिम्स है। नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है एनेस्थेटिस। एनेस्थेटिस मतलब होता है बेहोशी लाने वाला, ठीक है। तो एनेस्थेटिक मेडिसिन्स भी होते हैं, ड्रग्स भी होते हैं, जिनका यूज करते हैं कि आपको बेहोश कर सके ताकि आपका ऑपरेशन सक्सेसफुली हो, आपको पेन का महसूस ना हो, इसलिए, ठीक है। तो a medical specialist who administers drug for relieving pain during surgery. Surgery के दौरान जो मेडिकल स्पेशलिस्ट होते हैं, जो आपको जो ड्रग्स देते हैं जिसके कारण आपको पेन से रिलीव हो सर्जरी के लिए, तो उसी को बोलते हैं एनेस्थेटिस्ट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, आसानी से आप याद कर सकते हो इस पेशेंट को देख के। तो नेक्स्ट की बात कर ले तो नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेक्शन है, ठीक है। इसमें जो फर्स्ट ईडियम है आज का वो है a leopard can't change its spot, ठीक है। किसी के चरित्र को बदलना असंभव है। ऐसा है, सही बात है कि किसी का जो चरित्र है उसको बदल नहीं सकते। अब लियोपार्ड पे ब्लैक ब्लैक स्पॉट होता है तो आप उसको चेंज नहीं कर सकते हो, उसको व्हाइट नहीं कर सकते हो या फिर एक कलर जैसा नहीं कर सकते हो। एक तरह से देखो तो आपके लिए इम्पॉसिबल टास्क है, ठीक है। तो यही होता है a leopard can't change its spot. It is impossible for one to change one's character. अपने चरित्र को बदलना असंभव है क्योंकि आप अपने चरित्र को बदल नहीं सकते, ठीक है। उसमें सुधार ला सकते हो लेकिन कभी भी उसको टोटली चेंज नहीं कर सकते। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है a little bird told me, एक छोटी चिड़िया ने मुझे ऐसा कहा। अगर आप किसी को कहोगे तो कोई विश्वास करेगा कि चिड़िया आपको कोई कहानी सुना रहा है, किसी के बारे में आपको गुप्त बातें बता रहा है। तो ये वर्ड क्यों यूज किया जाता है, इस इडियम को यूज इसलिए किया जाता है कि आप किसी की पहचान छुपा रहे हो, आपको जो गुप्तचर है उसकी पहचान छुपा रहे हो। तो अपने मुखबिर की पहचान गुप्त रखने का तरीका होता है a little bird told me. Use to indicate that the speaker knows something, speaker कुछ जानता है but choose to keep the identity of their informant secret, लेकिन चाहता नहीं है कि उसकी जो आइडेंटिटी है वो रिवील हो जाए सबके सामने जिसने मुझे इंफॉर्मेशन दिया है। ओके, तो इसलिए यूज करते हैं a little bird told me. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, देख पा रहे होंगे यहाँ पे आप फिगर से आपको याद रहेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है a little gush of gratitude, मतलब क्या होता है, अनुकूल भावना, एक जैसे भावना होना, फ्रेंडली फीलिंग, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पे दो एलिफेंट है, एक मेल हो है एक फीमेल है। मेल वाला फ्लावर ला रहा है फीमेल के लिए क्योंकि दोनों के, दोनों में फ्रेंडली फीलिंग्स है, अनुकूल भावना, एक जैसी भावनाएँ हैं दोनों में, तो बोल सकते हैं a little gush of gratitude. Okay, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ लाइव वायर, ठीक है, लिवली एंड एक्टिव, जिंदा दिल व्यक्ति। अगर आपको पता हुआ कि जो रेड वाला वायर होता है हमारे घरों में यूज होता है वो लाइव वायर होता है, उससे करंट हमेशा फ्लो होते रहता है। अगर आपने उसको गलती से छू लिया तो आपके झटके लगेंगे, तो आप भी एकदम चहक उठोगे, तो इसलिए बोलते हैं अलाइव वायर इनर्जेटिक होगा, जैसे ही झटका लगेगा आप में एनर्जी आ जाएगी, ठीक है। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं लाइव वायर कौन सा है जो कि हमारे घरों में यूज होता है, और उसको छू ले तो हम बहुत ही जिंदा दिल व्यक्ति बन जाते हैं, ठीक है, लिवली एंड एक्टिव। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है a lot on your plate, ठीक है, बहुत सारी जिम्मेदारियां। देख पा रहे होंगे यहाँ फिगर से कि एक ही प्लेट में बर्गर है, ग्रेप्स है, डोनट्स है, बहुत कुछ है, मीट्स है, बनानाज है। तो एक साथ आपको बहुत सारी चीजें दे दी जाए, मतलब कि बहुत सारी जिम्मेदारी आपको थमा दी जाए, तो इसी को बोलते हैं a lot on your plate. एक प्लेट है जिसमें सारे आइटम डाल दिए भर भर के, मतलब बहुत जिम्मेदारियां आपको दे दी गई है। To have a large number of problems to deal with, ठीक है, बहुत सारे प्रॉब्लम है जिसके साथ डील करना है, हैविंग मेनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज। ऐसा समझो कि आप गेस्ट बन के किसी के यहाँ गए, आपने कुछ नाश्ता कर रखा होगा पहले से, लेकिन फिर भी आप वहाँ गए तो आपको खाने के लिए दिया, प्लेट में सारा कुछ भर दिया, तो आपके लिए बहुत ही डिफिकल्ट टास्क होगा कि सबको निपटा ले, और अपने को निपटाना भी पड़ेगा क्योंकि आप किसी के यहाँ गेस्ट गए हो, लेफ्ट कर नहीं सकते, ठीक है। तो ऐसे आप याद रख सकते हो। चलिए नेक्स्ट की बात करें। नेक्स्ट, जैसा कि आप लोग अगर जुड़े होंगे मेरे क्लास में तो आपको पता होगा कि एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको ओपन करते हैं, तो उसमें से क्या निकलता है सबको पता हो जो रेगुलर क्लास कर रहे हैं, और जो नहीं कर रहे हैं तो उनके लिए मैं बता दूं, तो उसमें हंड्रेड गोल्डन रूल्स होते हैं english grammar के, जिसके हेल्प से हम एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करते हैं। और ए पार्ट हो चुका है, अभी हम बी पार्ट यूज कर रहे हैं जिसमें हम बात कर रहे हैं पार्टिसिपल्स और इन्फिनेटिव से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट रूल्स हैं उनका, ठीक है। कल की क्लास में मैंने एक रूल डिस्कस कर लिया था, आज सेकेंड रूल की बारी है। तो इसमें कह रहा है कि no is followed by how, where, when, why and infinitive. No जो है, नो जब भी होगा तो वो अपने साथ क्या लेगा, फॉलो करेगा, डब्ल्यू एच वर्ड लेगा, या तो हाउ, वेयर, व्हेन, वाई लेगा, या फिर कोई इन्फिनेटिव लेगा, ठीक है। एग्जाम्पल देख सकते हैं, I know to write a letter, ये इनकरेक्ट है, ठीक है। तो क्या होगा, नो के साथ अभी बताया हाउ, वेयर, व्हेन, वाई होना चाहिए, फिर आपके साथ इन्फिनेटिव आना चाहिए, तो करेक्ट हो जाएगा I know how to write a letter. तो चलिए आपके लिए होमवर्क है कि आपको बताना कि नो कौन सा वर्ब है, ठीक है, ट्रांजिटिव है, इंट्रांजिटिव है, क्या है, आपको नो के बारे में बताना है, ठीक है। वीडियो के एंड के बाद आपको बताना है कि नो कौन सा वर्ब है, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव क्या है, ठीक है। नेक्स्ट आपको पता है पी वाई क्यू सेशंस होते हैं जिसमें हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं vocab की, और आपको इसको आंसर करने के लिए दस सेकेंड मिलते हैं, ठीक है। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है वन वर्ड सब्सटीट्यूट बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड्स के लिए। चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है। आप the study of language, philology, anthropology, lexicography, philosophy.
चलिए बताइए फटाफट क्या होगा सही आंसर। बहुत इजी है, बहुत बार आ भी चुका है exam में, ssc के exam में, तो आप लोगों ने आई होप अभी तक आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा स्टडी ऑफ लैंग्वेज का होगा फिलोलॉजी। लॉजी मतलब होता है स्टडी, ठीक है, स्टडी ऑफ समथिंग, ठीक है, लॉजी। एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रो मतलब होता है ह्यूमन, तो एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है? The study of origin and development of human societies and culture. Lexicography आपको पता है, प्रैक्टिस ऑफ राइटिंग डिक्शनरी बोलते हैं। फिलोसफी आपको पता है, study of ideas and belief about the meaning of life, ठीक है। नेक्स्ट की बात कर लें। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है इस गिवन वर्ड के लिए, एग्जाम्पलरी के लिए। चार ऑप्शंस है, तो फटाफट आंसर करिए, बहुत इजी एंटोनिम्स है। आई होप आप लोग अभी तक कर दिए होंगे और इसी के साथ आपका टाइम भी अप हो चुका है। तो इसका जो करेक्ट एंटोनिम्स होगा एग्जाम्पलरी का, वो होगा अनसेटिस्फैक्टरी। एग्जाम्पलरी होता क्या है? किसी भी चीज का श्रेष्ठ एग्जाम्पल, ठीक है, जो कि आपको संतुष्ट कर दे, सेटिस्फैक्टरी एग्जाम्पल होगा, उसी को एग्जाम्पलरी कहते हैं। तो एंटोनिम्स क्या होगी इसके? अनसेटिस्फैक्टरी, जिससे आप संतोषजनक ना हो, जो चीजें आपके, ए, जो आप उम्मीद कर रहे हो उम्मीद पे खड़े ना उतरे, आपको सेटिस्फाई ना कर सके, ठीक है। फ्लैटरिंग मतलब पता है आपको, चापलूसी। इमिटेटिव मतलब पता है, नकल, ठीक है। डिजायरेबल जो आपके डिजायर है उससे रिलेटेड है, आ, बोल सकते हो इसको अपेक्षित, प्रेफरेबल, प्रेफरेबल, एक्सपेडिएंट, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। चलिए एक मैं लिख देता हूँ एक्सपेडिएंट, ठीक है। इसको आप तोड़ तोड़ के याद करोगे ना तो आपको वर्ड के स्पेलिंग याद होगा, एक्सपेडिएंट, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके तोड़ के याद करते हो, तो प्रोनाउंसिएशन पे मत जाओ आप, आपको सीखना है वर्ड के कि वर्ड का मीनिंग क्या होता है, क्या क्या इसके शब्द आएंगे वर्ड में, तो आपको सीखना है, क्योंकि आपको करेक्टली वर्ड भी करने पड़ते हैं। तो आप इसके प्रोनाउंसिएशन बाद में सुधार लेना, पहले वर्ड को तोड़ना सीखो और उसको अपने लैंग्वेज में याद कर लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूट बताना है आपको शार्प एंड डायरेक्ट का, ठीक है। दस सेकेंड मिलेंगे, तो फटाफट आप लोग आंसर कर दीजिए। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है और इसका जो राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा? एसर्बिक, ठीक है। शार्प एंड डायरेक्ट का जो, और जूनिक रिलेटेड टू एनिमल्स, जू जूनिक है तो एनिमल से रिलेटेड होगा, जू वाले, ठीक है। और एनोडाइन आपको पता होगा, एनोडाइन पेन किलिंग ड्रग होता है जो कि आपको दिया जाता है कि आपको पेन से रिलीफ मिले, पेन किलिंग ड्रग्स होता है। एसिडिक बताइए आपको। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इस वर्ड कीन के लिए। बहुत ही इजी वर्ड है और बहुत बार आ चुका है ssc के exam में, तो ये इंपॉर्टेंट भी है, तो फटाफट आंसर कीजिए।
चलिए आपका टाइम अप हो गया और आप लोगों ने अभी तक आंसर कर ही दिया होगा, ठीक है। कीन का जो प्रॉपर सिनोनिम्स होगा वो होगा इंथुजियास्टिक, ठीक है। कीन, इंथुजियास्टिक, इसको बोल सकते हैं उत्सुक होना, ईगर, ठीक है। चलिए मैं लिख देता हूँ सिनोनिम, इसको ईगर भी बोल सकते हैं, प्रोन भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स है। हैप्पी आपको पता है, वाइल्ड भी पता है, इमिटेट नकल अभी बताया था, तो आपको ये वर्ड्स पते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूट बताना है इसके लिए और सीरीज ऑफ स्टार्स के लिए। बहुत ही इजी वन वर्ड सब्सटीट्यूट है और ssc में काफ़ी बार पूछा जा चुका है, तो आप लोग अभी तक आई होप आंसर कर दिए होंगे और सबका आंसर सही होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा कंसलेशन, ठीक है। सीरीज ऑफ स्टार को कंसलेशन कहते हैं। गैलेक्सी आपको पता है। कारवां, कारवां क्या होता है? कारवां होता है जबकि एक ग्रुप ऑफ पीपल हो, एनिमल्स हो, जब टुगेदर एक साथ ट्रेवल करते हैं तो उसको कारवां बोलते हैं, ठीक है। A group of people and animal travel together is known as कारवां। होर्ड मतलब आपको पता ही, जमाखोरी, भीड़ बोल सकते हैं, जहाँ पे बहुत लोग इकट्ठे हो जाए, भीड़, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूट भी बताना है ग्रुप ऑफ वर्ड्स के लिए। One who does something not professionally but for pleasure, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। अगर आपने अभी तक सारी क्लासेस की होंगी तो आप अभी तक आंसर कर चुके होंगे। ये मैंने आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में पढ़ाया है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा एमेच्योर, ठीक है। प्रोफेशनल आपको पता है, मैच्योर भी पता है, इमेच्योर भी पता है और एमेच्योर आपको पढ़ाया है मैंने। चलिए नेक्स्ट की बात कर लें। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है पोलाइट का। बहुत ही इजी वर्ड, आज का सबसे इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग आंसर कर चुके होंगे। दस सेकेंड आपके लिए बहुत ज़्यादा है, इस क्वेश्चन के लिए दस सेकेंड बहुत ही ज़्यादा है। चलिए टाइम अप हो गया। तो <clears throat> आपको इसका एंटोनिम्स अभी तक आप लोग आंसर दे दिया होगा। तो मैं पोलाइट का अभी एक दो सिनोनिम्स बता देता हूँ। पोलाइट मतलब होता है क्या है, नर्म, ठीक है। शिष्ट भी बोलते हैं, सिविल भी बोल सकते हैं, ठीक है, कोर्टियस भी बोल सकते हैं। तो इसका एंटोनिम्स पूछा है, तो एंटोनिम्स, करेक्ट एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, रूड। रूड का पता आपका मतलब पता ही होगा आपको, रूड मतलब क्या होता है। प्लीडेड मतलब होता है गंभीरता पूर्वक याचना करना, किसी से गंभीरता पूर्वक आप याचना करते हैं, मतलब कि बेग, इसको बोल सकते हैं बेग, ठीक है। बीसीच भी बोलते हैं, एक वर्ड है बीसीच, जिसका मतलब भी होता है प्लीडेड, ठीक है। मर्सी मतलब आपको पता है दया, दया, पीटी।
ठीक है, पिटी बोल सकते हैं, फॉरगिवनेस बोल सकते हैं। इनसेंसिटिव संवेदनाहीन, जिसको कोई भी हार्टलेस पर्सन बोल, हार्टलेस बोल सकते हैं, इनसेंसिटिव को हार्टलेस बोल सकते हैं, संवेदनाहीन, कोई संवेदना ना हो जिसको। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमने इंक्लूड किया आज से होमवर्क का सेशन। आपको इस ईडियम का मतलब बताना है कमेंट में, ठीक है। क्लास ओवर होने के दो से तीन घंटे के अंदर आपको अपने बता देने हैं इसका आंसर। तो जिनके भी दो से तीन घंटे तक आ जाएंगे, जैसे पाँच बजे क्लास अप होती है तो रात के दस बजे तक जिनके भी आंसर आ जाएंगे मैं उनको नेक्स्ट डे में इंक्लूड करूंगा, और जो बाद में करेंगे तो उनका मैं सॉरी इंक्लूड नहीं कर पाऊंगा। तो आप कोशिश करें कि जल्दी आंसर कर पाएँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा जरूर बताएं कमेंट में, और आप क्या-क्या Mnemonics बना सकते हो वो भी कमेंट में बताएं, ताकि मैं आगे बच्चों को दिखा सकता हूँ कि आप लोगों ने पढ़ा है और आप लोग खुद से डेवलप कर पा रहे हैं Mnemonics वर्ड्स के, ठीक है। और अपने दोस्तों में शेयर कर दें जिनको भी vocab की क्लास पढ़नी हो एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें कुछ नहीं आता हो और कंप्लीट english भी जानना हो, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कोई नए टॉपिक पे कुछ नया लेके आता हूँ कुछ, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।